दोस्तों बीएसएनएल ने अब आपको एक और रीज़न दे दिया है बीएसएनएल पे ही पोर्ट करने का, क्योंकि अब इन्होंने एक नया चीपर और लॉन्गर प्लान इंट्रोड्यूस कर दिया है। इनको भी मालूम है कि लोग बाग तंग आ चुके हैं जियो से, एयरटेल से, वीआई से, तो लोहा गर्म है, यही सही टाइम है हथौड़ा मारने का, क्योंकि लोग बाग इतने ज़्यादा तंग आ चुके हैं कि जिस तरीके के मीम चल रहे हैं उससे पता लग जाता है कि शायद हम ही ने स्पॉन्सर्ड करी है अनंत अंबानी की शादी। अब हर फोर्थ क्वार्टर के अंदर जियो कहता है कि मैं प्राइस बढ़ा देता हूँ, या फिर ये तीनों मिल के भुट्टा उट्टा खा रहे होते हैं कहीं आग जला के और कहते हैं चल प्राइस बढ़ाते हैं, वो कहता है थोड़ा सा रुक जा, फोर्थ क्वार्टर आने दे फिर प्राइस बढ़ाएंगे। ऐसे करते हैं धीरे धीरे करके बढ़ाएंगे तो लोगों को इतना ज़्यादा लगेगा नहीं। लेकिन इस बार 25% का प्राइस हाइक किया, जिसकी वजह से लोगों को लगा कि भाई ये तो हद हो गई, हर फोर्थ क्वार्टर में प्राइस बढ़ा देते हैं। तो आप अंदाज़ा लगा लेना कि शायद आने वाले साल की शुरुआत में या इस साल के एंड में भी आपको अगर थोड़ा सा प्राइस हाइक देखने को मिल जाए तो आप हैरान मत होना, क्योंकि ये इनका एक प्लान है कि जो 5G के अंदर हमने इन्वेस्टमेंट करी है उसके लिए हम थोड़ा थोड़ा करके प्राइजेस लेंगे आपसे। सो जो अभी बीएसएनएल पे पोर्ट होना नहीं चाह रहे वो शायद अगले प्राइस हाइक के वक्त में उनके अंदर का इंकलाब या फिर क्रांतिवीर जागेगा और तब जाके वो पोर्ट करेंगे बीएसएनएल पे। अब जो बीएसएनएल ने नया प्लान लेके आया है वो है 395 डेज़ का, जो कि तेईस सौ निन्यानवे रुपये का है या फिर कह लो चौबीस सौ रुपये का ही प्लान है, जिसको अगर आप ब्रेक डाउन करोगे तो आपको हर महीने दो सौ रुपये का ये प्लान पड़ रहा है, जिसके अंदर आपको दो G B per day four G की स्पीड मिलेगी, सौ एस एम एस मिलेंगे और इसी के साथ साथ अनलिमिटेड वॉइस कॉलिंग होगी। और ख़ास बात यह है कि आपकी रोमिंग फ्री होगी, किसी भी स्टेट के अंदर जाओ वहाँ पे बात करो, अगर रहना हो वहाँ पर स्टेट में एक दो दिन रुको, रोमिंग बिल्कुल फ्री है। ऊपर से जिंक म्यूजिक मिलेगा, बीएसएनएल ट्यून मिलेगी और गेमिंग के अंदर आपको challenger arena games, online browser वाली जो गेम्स होती हैं वो खेलने को भी मिल जाएगी, उसकी एक्सेस मिल जाएगी। सो बेसिकली बीएसएनएल पूरी कोशिश कर रहा है आप लोगों को अट्रैक्ट करने की। और ऊपर से खास बात यह है कि रतन टाटा भी अब जुड़ चुके हैं बीएसएनएल के साथ में। दरअसल टाटा की डील हुई है पंद्रह हज़ार करोड़ की बीएसएनएल के साथ में, जहां पर वो 4G का इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करने में इनकी हेल्प करेगा, डेवलप करने में मदद करेगा और जिन एरिया के अंदर 4G का नेटवर्क नहीं आ रहा वहां पर जल्द से जल्द लाने की तैयारी की जाएगी। और ऊपर से कई सारे डेटा सेंटर भी बनाए जाएंगे इंडिया के अंदर। तो अभी के लिए कुछ चार रीजन सेलेक्ट किए गए जहां पर ये डेटा सेंटर बनाए जाएंगे। तो बीएसएनएल का 4G का इंफ्रास्ट्रक्चर तो अब बड़ी तेज़ी के साथ में डेवलप हो रहा है। हालांकि उन्होंने पहले ही कह दिया था कि इसका रोल आउट हमने कई सारे स्टेट के अंदर शुरू कर दिया है। तो अगर आपके स्टेट के अंदर 4G आ चुका है आप उसको ढूंढ भी सकते हो, इनका खुद का मैप भी है जिसके अंदर देखने पर पता लग जाता है कि आपके कौन से एरिया के अंदर कौन सी सर्विस मौजूद है, 3G की है, 4G की है, 5G की है, मतलब जिस भी स्टेट के अंदर जो सी भी सर्विस मौजूद है, जिस भी एरिया के अंदर, वो मैप देखकर आप पता लगा सकते हो कि आपको मिल रही है वो सर्विस या नहीं। सो बीएसएनएल से जितना हो पा रहा है वो उतना कर रहा है, मतलब नए नए प्लान लेके आ रहा है, सस्ते प्लान लेके आ रहा है। तो आपको भी उसको एक मौका देना चाहिए। भाई एक सरकारी कंपनी है जो ऑलमोस्ट डूबने वाली थी और किसी तरीके से बच गई, तो आपको भी सपोर्ट करना चाहिए बीएसएनएल को। अगर आप अपने प्राइमरी सिम को पोर्ट नहीं करना चाहते तो एटलीस्ट आपको अपने सेकेंडरी सिम को पोर्ट ज़रूर करना चाहिए। हाँ, कई सारे लोग कहेंगे यार स्पीड उतनी नहीं आ रही, लेकिन आपको भी बीएसएनएल के ऊपर थोड़ा सा विश्वास दिखाना होगा, क्योंकि जिस तरीके से मोनोपोली चल रही है जियो की, वो आपके साथ में खड़ा हुआ है, सस्ते प्लान लेके आपके साथ में खड़ा हुआ है, तो आपकी तरफ से वो एक मुंह तोड़ जवाब दे सकता है जियो को, एयरटेल को, वीआई को, जो ये प्राइवेट कंपनी है जिनकी इस वक्त में मोनोपोली चल रही है, जब मर्जी आकर ये प्लान बढ़ा देते हैं। अब आप देखोगे इस साल के एंड में, अगले साल की शुरुआत में आपको देखने को मिल जाएगा कि ये किस तरीके से पाँच दस परसेंट और प्राइस बढ़ा देंगे, जिसका आपको शायद उतना ज़्यादा फ़र्क नहीं लगेगा, चलो यार पचास रुपये ही तो बढ़ाए हैं। तो उस तरीके से धीरे धीरे करके प्लान बढ़ा रहे हैं कई सालों से, आपको पता भी नहीं चल रहा होगा। लेकिन अभी आपके पास में मौका है, आपके लिए खड़ा हुआ है BSNL, तो आप अगर इस पे पोर्ट होते हो अपने सेकेंडरी सिम के साथ में भी, तो उसको काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिल जाएगा इनसे लड़ने के लिए। सो बेसिकली ये लड़ाई तो देखो कंज्यूमर की है, लेकिन फिर भी आपके पास में एक ऐसी कंपनी है जो एक सरकारी कंपनी है BSNL, जिसके साथ में अगर आप खड़े होगे तो आपको सस्ते सस्ते प्लान आगे भी मिलते रहेंगे। फिलहाल के लिए 4G कई सारे लोगों के पास में आ रहा है, अच्छी खासी स्पीड आ रही है बीस तीस एम बी पी एस की, तो उससे गुजारा हो सकता है, एच डी का कंटेंट देखा जा सकता है, कई सारी जगहों पर स्पीड की दिक्कत हो सकती है, लेकिन अपने सेकेंडरी सिम को आप पोर्ट करवा सकते हो, तो इससे BSNL को काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा। और ऊपर से जो छत्तीस सौ रुपये का प्लान है जियो का, एयरटेल का, तीन सौ पैंसठ दिन का प्लान है, वहीं पर आपको चौबीस सौ रुपये में थ्री नाइन्टी फाइव डेज दे रहा है BSNL. तो क्या बुराई है इसमें पोर्ट होने में, क्योंकि प्राइमरी सिम से तो आप अपना जो भी काम करते हो, जो ज़रूरी सिम है उस पर तो रहो, क्योंकि अगर आपको लगता है आपके एरिया में अनस्टेबल है BSNL तो आप प्राइमरी सिम पे रहो, लेकिन सेकेंडरी सिम को आप यूज़ कर सकते हो एज ए BSNL, क्योंकि कई जगहों पर जब आप जाते हो ना तो jio airtel शायद काम नहीं करते, लेकिन BSNL का सिम काम कर रहा होता है। और यही सही टाइम है BSNL पे पोर्ट होने का, क्योंकि अगर आपको जियो को जवाब देना है तो आप डायरेक्टली तो दे नहीं सकते, वरना मीम बनाए जाओ, और अगर पैसों से जवाब देना है, उनका नुकसान करके जवाब देना है कि भैया हमें तुम चाहिए ही नहीं, हमारे पास BSNL है, हम उसमें शिफ्ट हो जाएंगे और तुम अनंत अंबानी की अनंत शादियाँ और करवाते रहो।